Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपकी त्रैमासिक परीक्षा चल रही है, तो दोस्तों इसी उपलक्ष्य में मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ। ये जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको संस्कृत पेपर में, जो कि आपका कल है, वहाँ देखने को मिलेंगे। चार अक्टूबर को जो आपका पेपर है वहाँ देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, इसमें जो सारे क्वेश्चंस हैं वो विद सॉल्यूशन है, तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैं टाइम टाइम पर आपको अलग-अलग असाइनमेंट जो कि आपको स्कूल में सबमिट कराने होते हैं उनसे रिलेटेड हर तरह की वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। तो कोई भी वीडियो आपकी मिस ना हो, आप अच्छे से अच्छे नंबर पाए अपने असाइनमेंट में, अपने एग्ज़ाम में। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। त्रैमासिक पेपर 2021-22 संस्कृत कक्षा 11 का है। इससे पहले इसके ऊपर एक वीडियो और अपलोड है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। उसका जो लिंक है मैं वो कमेंट में पिन कर दूंगी, तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उस वीडियो पर क्लिक कर कर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। सबसे पहला आपका क्वेश्चन आता है दिगंबर, दिक् प्लस अंबर इतस्य संधि अस्ति, कि जो दिक् प्लस अंबर है ये मतलब ये किसकी संधि है? तो ये दिगंबर की संधि है, दिगंबर की। बहुव्रीहि समास है उदाहरण अस्ति, एक बहुव्रीहि समास का आपको उदाहरण देना है जो क्या है पीताम्बर। यूपदारु इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति, तो यूपदारु में कौन सा समास है? तो द्वंद्व समास है, ठीक है। इसके बाद है राज, राजदीप इत्यस्य पदस्य समास विग्रह अस्ति, तो राजदीप में कौन सा समास विग्रह है? तो राज प्लस दीप, ठीक है, इस तरह समास विग्रह होगा। धन इव श्याम इत्यस्य समस्त पद अस्ति, तो धन इव श्याम क्या है? धन श्याम, तो इस तरह आप याद रखेंगे घनश्याम इसका सही आंसर है। इसके बाद है स्यात्, इत्स्यामी पदे धातु अस्ति, स्यात् में कौन सा धातु है? तो सया, तो सया इसका धातु है। अक्षतः वर्ण वर्ण संयोजन भवति, मतलब जो ये स्त्र है, क्षत्रिय वाला छ है, तो ये किसके संयोग से बना है, किन दो वर्णों के संयोग से बना है? तो त और र, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है।
इसके बाद ही देखिए अधोलिखित गद्यांशु उत्तराणि लिखित कि जो ये गद्यांश दिया गया है इसके आपको उत्तर लिखने हैं और ये गद्यांश आपकी बुक में से आएगा। तो ये वाला जो मैंने गद्यांश लिखा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यही आपको देखने को मिल सकता है। आप बुक में से इसका पूरा गद्यांश पढ़ सकते हैं। मैंने यहाँ पर शुरू की लाइन और लास्ट की लाइन लिखी है। तो दार्शनिक शिरोमणि श्री वाचस्पति प्रकाश माध्यते, ठीक है, तो ये आपका पूरा गद्यांश है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस है। दीपस्य प्रकाश किमर्थ है मध्यांते, तो जो दीप का प्रकाश है वो कहाँ पर मध्यांत होता है? तो दीपस्य प्रकाश एता भवन्ते एवं तैल्य न्यूनत्याम समीपस्थ मध्यांते, तो इसका सही आंसर ये है। इसके बाद है दार्शनिक शिरोमणि का, दार्शनिक शिरोमणि श्री वाचस्पति मिश्र एकस्मिन लघु कुटीरे किमति, तो इस तरह ही आपका सही आंसर। इसके बाद आपको बच्चों विपरीत मेलार्थ मेल किमियात करना है, मतलब जो कि जो विलोम शब्द है उनको आपको मिलाना है संस्कृत में। तो एक एक का मतलब होता है एक, बहु का मतलब बहुत सारे, क्षिप्रह, क्षिप्रह मतलब होता है जल्दी जल्दी, इसका हो जाएगा सनह, सनह मतलब धीरे धीरे। इसके बाद है पंडित, पंडित का क्या हो जाएगा मूर्ख। उसके बाद है महत, महत का होता है बहुत बड़ा होना, इसका हो जाएगा लघु। और यहाँ पे आपको वृहत भी लिखा मिल सकता है, तो दोनों चीज़ें याद रखिएगा, दोनों आ सकते हैं। बच्चों अगर वीडियो पसंद आ रही हो और ऐसे ही आपको इंटरेस्टिंग टॉपिक पर वीडियो चाहिए, साथ ही अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियोस चाहिए, कोई असाइनमेंट है उससे रिलेटेड वीडियो चाहिए, तो मेरे चैनल पर समय समय पर अपलोड होती रहती हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको हर एक वीडियो समय से मिल सके और आप अच्छे नंबर ला सकें। इसके बाद है छंदी विच्छेद क्रिया। तो छंदी विच्छेद आपको करनी है। कुलीनक्ष, कुलीनक्ष का हो जाएगा कुलीन प्लस च, फिर हो जाएगा भृत्याक्ष, भृत्याक्ष का हो जाएगा भृत्या प्लस च। तो इसका सही आंसर ये है। अधोलिखित प्रस्तावनी संस्कृत भाषाएं देनी, तो आपको जो ये प्रश्न दिए गए हैं इसके उत्तर संस्कृत भाषा में देने हैं। तो पहला है नकुलः कीदृशः आसीत्, तो नकुलः रुक्म पार्श्व आसीत्, रुक्म पार्श्व आसीत्। इसके बाद है बिलानष्क्रम है नकुलः की किम कथयति, तो बिलानष्क्रम है नकुलः कथयति अह वै पद्य सकुत प्रथेन तुल्यन। तो इसका सही आंसर ये है दोस्तों। इसके बाद आपका आता है थर्ड क्वेश्चन, अयम पाठ कस्मात् गद्यांश सदकलंती, तो अयम पाठ रामायणस्य सदकलंती, तो रामायण से इस पाठ को लिया गया है। तो दोस्तों ये आपके सही उत्तर थे। ये प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और दोस्तों अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस हर एग्जाम से रिलेटेड चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दें, क्योंकि आपके सहयोग से ही मैं मोटिवेट होती हूँ और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। तो ऑल the best. मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपके एग्ज़ाम में आपके अच्छे से अच्छे नंबर आए। तब तक के लिए all the best, thank you so much.